तो फ्रेंट्स नेट डिजाइन बनाने के लिए हमने ये पेस्टिंग बुकरम लिया है तो इस पे हम पहले शेप कट करेंगे गले की तो ये मैंने लिया है टैन बाइ टैन का ठीक है अब इसकी खुर्दरी साइड को अंदर की तरफ करके इसे हम डबल फोल्ड करेंगे ये प् तो लुबर फोल्ड एम लिय का बिर्चों का ब्रॉड हमारे यह पे गले का ब्रॉड है सवा तीन इंच तो 6 तीन इंच पे हमने मार् म्रक कर लिया है अब इसब्लेष지 में मार्ख से नीचे की तरफ तिर्षें में हम लेंगे गले इन्हीं मक्स पर हमें लाइन ड्रोग करनी है तो इसकेल से हम लाइन ड्रोगए अब इन्हीं लैंस पर हमें शेप बनानी है जो बी आपको गले की शेप बनानी है मैं यहां पर लीव शेप बना रही हूं अब शेप बनाने के बाद इसी नीचे वाले पॉइंट से हमें 2 इंच लेना है तो यहां पे हमने 2 इंच पर मार्ग करया और उपर के उपर से हमें यहां से लेना है 1,5 इंच और इन मार्क्स को भी हम इन मार्क्स पर भी लाएन ड्रॉ कर लेंगे लाइन ट्रो करने के बाद सेम शेप हमें इन लाइन्स पे भी हमें सेम शेप बनानी है तो यह हमने शेप बना ली है तो अच्छे से एक बार शेप बनाने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे और फिर अंदर वाली शेप की तो फ्रेंज हमारा जो गली की शेप है वो तयार है अब हम इसे कपड़े पेस्ट करेंगे तो इसके लिए मैंने कपड़ा लिया है 12 बाई 12 का और कपड़े की उल्टी साइड हमें उपर की तरफ पिछा के रखनी है अब इसका हमें सेंटर पे मार्क करना है जो 12 का सेंटर इसमें मार्क कर दिया और मार्क की दोनों तरफ हमें सवा तीन इंच लेना है इस साइड भी सवा तीन इंच क्योंकि जब हमने शेप की कटिंग की ती गले की शेप की तो सवा तीन इंच हमारा ब्रोड था तो वही हमें या पे लेना है और इन मार्क्स पे हमें इस तरह से शेप को रखना है और जो प्लेन साइड हमें नीचे करके रखना है बुक्रम की प्लेन साइड अब हम इसको पेस्ट करेंगे होने के बाद हम प्ल में अच्छे से पेष्ट होने के बाद हम अया से हलका हलका थोड़ी सा कप्डा ले लेंगे एक इंच या आदा इंच तक प्ले सकते हैं और बंगी का यहां से हम कट करळेंगे यह हमेरे कम ही कपड़ा चाहिए होता है क्योंकि हमें इसे बस बुक्रम के उपर फोल्ड करना होता है इस तरीके से बस फोल्ड हो जा इतना हमें कपड़ा चाहिए होता है अब इसको फोल्ड करेंगे बुक्रम के उपर और यहां पर हम एक सिलाई लगा लेंगे साथ साथ फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे तो फ्रेंड्स अब पाइपिंग लगाने के लिए हमने यहापे सिंगल फूट लगा लिया है पहले से ही अब इसको पलट लेंगे गले को और यहाँ पे हमें जहां तक हमारा बुक्रम आ रहा है इस तरह से फोल्ड करेंगे और छॉक से इस तरह से निशान बनाएंगे यह देखें तरह से निशान लगाएंगे तो आपका बिलकुल बुक्रम से बुक्रम पे निशान लग जाएगा जो कि पाइपिंड भी हमारी यहीं पे लगनी है तो पूरी गले पे इस तरह से निशान लगाने के बाद हम इस पे पाइपिंग लगाएंगे तो यहां पे हम पाइपिंग मोटी वाली यूज करेंगे यह दिखें, मोटी वाली piping मैंने आप यूज की है, तो हमें इस तरह से रखनी है, ठीक है, यह वाला जो पार्ट है, piping का, यह हमें शेप की अंदर की तरफ रखना है, इस तरह से, तो यहां पर मैं सिंगल फूट का इस्तामाल कर रही हूँ क्योंकि यह वाली पाइपिंग हम कोई भी पाइपिंग हम डबल फूट से नहीं लगा सकते जितना हमारे लग रहे हैं उतना हम कट कर लेंगे तो फ्रेंट्स पाइपिंग लगाने के बाद अब हम इसे कुर्टे पे अटेच करेंगे तो यह हमारा कुर्टा है और यहां पे शोल्डर पे हमने सेंटर कट लगाया हुआ है और गले पे भी हमने सेंटर कट लगाया हुआ है यह दिखे और यह ध्यान रखना है कि हमें कुर्टे को उल्टा रखना है उल्टी साइड उपर के तरफ रखके इसी अटेच करना है दोनों कट्स को इस तरह से रखेंगे मिलाके और फिर हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे और सिलाई भी हम सिंगल फुट से ही लगाएंगे और बिल्कुल बुक्रम के साथ साथ में हम सिलाई लगाएंगे बुक्रम के उपर बिल्कुल सिलाई हमारी नहीं चड़नी चाहिए तो प्रेंट सिलाई लगाने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे गले की तो हम याव बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा लगबग सावाईंची कपड़ा चोड़ और बाकी का कट करते। अब इसी जो कमने कपड़ा चोड़ा है इस पे हम छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे जिससे कि हमारा जो गला है वो सीधी तरफ हमें पलटने में असानी होगी क्योंकि हमने उल्टी तरफ इसे अटेच किया था कपड़े की उल्टी तरफ तो पलटने के बाद हमारा जो गला है वो इस तरह से सीधी तरफ आ जाएगा तो फ्रेंट्स गले को पलटने के बाद हमारी जो पाइपिंग है उसके बिल्कुल पास-पास हमें टॉप स्टिच लगानी है जिससे कि हमारे जो गले की शेप है उसमें फिनिशिंग आ जाए तो इसको अच्छे तरह से पलट लेंगे इस तरह किसे सलाई लगाएंगे तो गले में बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी अच्छे लगाएंगे सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स हम फिर से पाइपिंग लगाएंगे इस तरह हम पाइपिंग शेप में के नीचे दबाके लगाएंगे यह जो हमारी गले की शेप है इसके नीचे हमें इस तरह से पाइपिंग लखनी है और इसको हमें सिलाई लगाना है इसके बाद करेंगे तो फ्रेंट्स फाइनली हमारा नेक डिजाइन बनके तयार हो चुका है आपको मेरा ये डिजाइन मेरी वीडियो कैसी लगी है आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताईएगा और अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करेगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजेगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई